Hey guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं best car insurance policy in India in 2023। तो देखिए 2023 के अंदर आप कार जो है परचेज करने की प्लान कर रहे हैं या आपकी पॉलिसी ऑलरेडी एक्सपायर हो चुकी है या एक्सपायर होने वाली है। सो गाइस, इंडिया के अंदर कौन कौन सी ऐसी best car insurance policy है उन सभी का हम लोग कंपेयर करने वाले हैं। क्या क्या चीज़ें आपको कंसिडर करनी चाहिए जब भी आप किसी भी पॉलिसी को सेलेक्ट करते हैं, प्लस टाइप ऑफ इंश्योरेंस कौन कौन से होते हैं, क्या क्या एड ऑन्स होते हैं, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। वैसे गाइस, car insurance के रिन्यूअल के ऊपर मैं एक ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुका हूं। अगर आप रिन्यूअल कराना चाहते हैं तो वो वीडियो यहाँ पे जरूर चेकआउट कीजिएगा। इस वीडियो की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। देखिए गाइस, एक मोटा मोटा अगर हम लोग बात करें कि टाइप ऑफ इंश्योरेंस यहाँ पे कितने होते हैं, तो दो टाइप के इंश्योरेंस होता है। एक आपका थर्ड पार्टी होता है जो कि कंपलसरी होता है, साथ में उसका एक पीए कवर यानी कि पर्सनल एक्सीडेंट कवर पंद्रह लाख रुपए तक का होता है। तो ये दो चीजें आपको लेना कंपलसरी होती है अगर आप अपनी गाड़ी को शोरूम के बाहर निकालना चाहते हैं तो। तो गाइस, जब भी आप यहाँ पे गाड़ी बाय करते हैं तो ये चीजें तो आपको करानी ही पड़ती है। सेकंड होता है गाइस कॉम्प्रिहेंसिव, तो जिसके अंदर मैं आपको डिफरेंस अगर बताना चाहूँ मोटा मोटा, तो थर्ड पार्टी के अंदर आपकी गाड़ी अगर किसी को ठोकती है तो उससे सामने वाले को जो भी नुकसान होता है वो सारा का सारा कंपेंसेट जो है इंश्योरेंस कंपनी करती है, जो कि थर्ड पार्टी यहाँ पे कवर करती है। कॉम्प्रिहेंसिव की बात करूं, अगर आपकी खुद की गाड़ी को कोई डैमेज होता है, बॉनेट टूट गया, कांच टूट गए, आ, को, कोई भी नुकसान हो गया, गाड़ी को मान लीजिए टोटल डैमेज ही हो गया, गाड़ी चोरी हो गई, तो ओवरऑल जो आपकी गाड़ी को नुकसान हो रहा है वो सारा का सारा कॉम्प्रिहेंसिव के अंदर कवर होता है। साथ में गाइस कॉम्प्रिहेंसिव में क्या होता है, अगर गाड़ी के कोई भी पार्ट्स वगैरह डैमेज होते हैं तो अगर आप एक नॉर्मल ट्रेडिशनल इंश्योरेंस करवाते हैं विदाउट जीरो डेप्रिसिएशन, तो आपकी गाड़ी के पार्ट्स जो भी यहाँ पे लगने वाले हैं तो मेटल के ऊपर आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जो है मिल जाता है इंश्योरेंस कवर। लेकिन जो प्लास्टिक हो गया, ग्लास हो गया, जो रबड़ वाली चीजें हैं उसके ऊपर फिफ्टी परसेंट ही यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी देती है और खुद आपको अपनी जेब से लगाना पड़ता है क्योंकि उसके ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज होता है। अब गाइस बात करते हैं आपको कौन कौन से फैक्टर यहाँ पे जो है जब भी पॉलिसी बाय कर रहे हो तो आपको कंसिडर करने चाहिए। तो देखिए मैं पॉलिसी बाजार की वेबसाइट के ऊपर हूँ। तो गाइस जो पहला सबसे मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है कैशलेस गैराज का। देखिए दो टाइप से क्लेम होते हैं। आपकी गाड़ी जब भी ठुकती है या तो आप किसी भी नेटवर्क गैराज के अंदर ले जाइए, वहां पे आपको एक फाइल चार्ज देना पड़ता है जो कि पाँच सौ रुपये से दो हज़ार रुपये तक का होता है, डिपेंड ऑन your policy. उसके बाद में आपका जो भी यहाँ पे नुकसान हुआ है वो पूरा का पूरा इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पे कंपनसेट करती है और डायरेक्टली जो पैसा है आपको अपनी जेब से नहीं देना पड़ता है, वो सीधा का सीधा जो मैकेनिक है या जो भी वर्कशॉप है उसके बैंक अकाउंट के अंदर जाता है। मतलब आपको अपनी जेब से कुछ भी खर्चा नहीं करने की जरूरत है। दूसरा होता है कि आप मान लीजिए कहीं पे भी किसी भी गैराज के अंदर घुस गए, पहले आपने अपनी जेब से पूरा पैसा लगा दिया, उसके बाद में फिर आप इंश्योरेंस कंपनी के अंदर जाकर क्लेम कर रहे हैं रिम्बर्समेंट करने के लिए। तो गाइस सबसे पहली चीज़ तो यही है, अगर आपको कैशलेस का मजा उठाना है, अपनी जेब से यहाँ पे कुछ भी नहीं देना है, तो जब भी आप कोई भी पॉलिसी बाय कर रहे हो सबसे पहले देखो कि यहाँ पे जो इनके कैशलेस गैराज है तो आ, हो सकता है आपके नियर बाई एक ऐसा गैराज होगा जहाँ पे आप फ्रिक्वेंटली अपनी गाड़ी सर्विसिंग में देते हैं, तो क्या उसके अंदर वो यहाँ पे कवर है कि नहीं है। क्योंकि ऑब्वियसली बात है जब भी आपकी गाड़ी को कोई भी डैमेज भी होगा अपनी सिटी के अंदर ही, तो अधिकतर प्रेफरेंस यही होगा कि आप अपनी गाड़ी वहीं पे देना चाहेंगे। सेकंड गाइस ये भी होता है कि आप जब भी यहाँ पे कोई भी पॉलिसी चूज कर रहे हैं तो सबसे पहले उस कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो क्या है, उसकी ब्रांड वैल्यू क्या है, उसको भी यहाँ पे आपको कंसिडर करना चाहिए। साथ में गाइस आपकी जो इंश्योरेंस पॉलिसी का जो प्रीमियम होता है बेसिकली वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी आईडीवी वैल्यू सेट क्या कर रहे होते हैं। आईडीवी का मतलब क्या होता है कि ये एक गाड़ी की मैक्सिमम वैल्यू है, अगर गाड़ी को कल को कुछ भी हो जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी आपको मैक्सिमम इतना ही देती है। मान लीजिए गाड़ी चोरी हो गई तो आपने जो अपनी आईडीवी वैल्यू सेट कर रखी होगी उतना ही आपको मिलेगा। आपकी गाड़ी मान लीजिए ऐसे ठुक चुकी है कि उसकी कोई भी भरपाई नहीं कर सकता, उसको कोई भी रिपेयर नहीं हो सकती, वो टोटल लॉस है, तो उस केस में भी मैक्सिमम अमाउंट आपको। और आईडीवी वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ पे सिंपली आपको कुछ चीजें डालनी है और ये ऑटोमेटिकली बता देगा कि राइट now आपकी क्या आईडीवी वैल्यू है। साथ में आपको ये चीज भी ध्यान में रखनी चाहिए, अगर आपकी गाड़ी बहुत ज्यादा पुरानी हो चुकी है तो आपको सिंपली उस तरह से आईडीवी वैल्यू सेट करनी है कि जब भी अगर इस गाड़ी का मैं रिप्लेसमेंट करना चाहता हूँ तो कितनी मुझे कॉस्ट पड़ने वाली है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप अपनी आईडीवी वैल्यू को ज्यादा रखेंगे तो प्रीमियम ज्यादा आएगा, कम रखेंगे तो प्रीमियम यहाँ पे कम आएगा। तो आपको एक बेटर आईडीवी वैल्यू यहाँ पे सेट करनी है। इसके अलावा गाइस बहुत सारे यहाँ पे ना एडॉन्स होते हैं, अगर एडॉन्स को आप जैसे यहाँ पे जैसे यहाँ पे टिक करते जाएंगे आपका प्रीमियम यहाँ पे इंक्रीज होता जाएगा। लेकिन इन सब के अंदर अगर मैं यहाँ पे मेजरली बेनिफिट एड ऑन की बात करूँ तो वो होता है आपका जीरो डेप्रिसिएशन। लेकिन जीरो डेप भी कब अप्लाई करना है, अगर आपकी नई गाड़ी है, ठीक है, और आपको लगता है अब जैसे आप ड्राइविंग वगैरह सीख रहे हो, कहीं पे भी ठुकती है, कुछ भी होता है, महंगी गाड़ी है, तो गाइस उसके ऊपर क्या होगा, मान लीजिए आपका मान लीजिए बोनट वगैरह टूट गया है जो कि एक प्लास्टिक का आइटम है, या मान लीजिए कहीं पे भी प्लास्टिक या कहीं भी स्क्रैच आ गया, कुछ भी आ गया, आपको कलर या पेंटिंग वगैरह करानी है, तो अगर आपको अपनी जेब से कोई भी पैसा खर्च नहीं करना है, नई गाड़ी एकदम चमचमाती गाड़ी हुई है, जस्ट एक साल हुआ है, तो उस केस में यहाँ पे आपको जीरो डैप ऐड करना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा जैसे ऐड करेंगे आपका प्रीमियम सीधा 30 से 35% तक बढ़ जाएगा। इसके अलावा गाइस जितने भी एड ऑन है वो बिल्कुल भी यहाँ पे काम के नहीं होते हैं। अगर आपकी नई गाड़ी है, बहुत एक्सपेंसिव लग्जरी गाड़ी है, तो आप इन एड ऑन्स को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। बाकी मैं एक मीडियम रेंज की गाड़ी के लिए इन सभी एड ऑन्स को यहाँ पे कंसिडर नहीं करना चाहूंगा। इसके अलावा गाइस एक मेजर फैक्टर होता है एनसीबी डिस्काउंट। तो अगर आप मान लीजिए कोई भी क्लेम नहीं करते हैं तो यहाँ पे बेसिकली आपको 50% तक एनसीबी डिस्काउंट मिल जाता है। मान लीजिए अगर आपने पिछले 4-5 साल में अभी तक कोई भी क्लेम नहीं डाला है अपनी गाड़ी के लिए और अगर आप अपनी पॉलिसी को रिन्यू करा रहे हैं तो आपको 50% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पे अगर आप कंपनी को स्विच भी करना चाहते हैं, मान लीजिए पहले आपका H D F C Ergo में था, अब आप आई सी आई सी लॉम्बार्ड के साथ में जाना चाहते हैं, तो आप अपना एनसीबी डिस्काउंट यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड ही कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस आजकल एक नई चीज है जो यहाँ पे आपको कंसिडर करनी चाहिए, वो है वीडियो क्लेम्स। जी हाँ, तो लेट सपोज अगर आपकी गाड़ी यहाँ पे ठुक चुकी है, रास्ते में ठुक चुकी है, आ, कहीं पे भी आपको गैराजेस वगैरह जो है बहुत दूर है, तो गाइस यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, क्लेम डालने के लिए आजकल बहुत सारी कंपनियां जो है आपको वीडियो इंस्पेक्शन का यहाँ पे ऑप्शन देती है। आपको सिर्फ एक वीडियो बनानी होती है, उनकी ऐप के ऊपर सिंपली अपलोड करनी पड़ती है और आपका क्लेम यहाँ पे इजीली रजिस्टर वगैरह हो जाता है। तो वहाँ पे आपको कोई भी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रीमियम को कम करने के लिए मैं किसी ऐसी सरकारी कंपनी के पास में चला जाऊँ जहाँ पे उसका जो पूरा जिस चीज़ की मैं बात करूँ वो अवेलेबल ही नहीं है। तो गाइस ऐसा आपको नहीं करना है, ये चीज़ें भी यहाँ पे आपको ध्यान में रखनी है। चलिए गाइस अब बात करते हैं कि यहाँ पे मार्केट के अंदर आखिर कौन सी बेस्ट यहाँ पे car insurance policy है। तो पहले हम लोग बेसिस बात करेंगे कि मार्केट शेयर किसके पास में सबसे ज्यादा है, यानी किसके पास में सबसे ज्यादा कस्टमर है। तो हम लोगों ने एक स्टडी यहाँ पे की, हम लोगों ने एक बेसिकली जो है 2019 से लेकर 2028 तक की एक हैंडबुक यहाँ पे डाउनलोड की। उसके अंदर हम लोगों ने चेकआउट किया कि यहाँ पे जो मेजर प्लेयर है इंडिया के अंदर वो बेसिकली पांच मेजर प्लेयर है इस इंडस्ट्री के अंदर। फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड है, उसके बाद में बजाज आलियांस है, उसके बाद में new India insurance third number जो कि गवर्नमेंट एक सरकारी कंपनी है, उसके बाद में टाटा एआईजी का नाम आता है, उसके बाद में आता है एचडीएफसी एर्गो का। उसके बाद में गाइस हम लोगों ने यहाँ पे सेलेक्ट किए on the basis of the settlement ratio. Settlement ratio क्या होता है सिंपली कि यहाँ पे साल भर के अंदर उस कंपनी के पास में जितने भी यहाँ पे क्लेम आएंगे 2022 के अंदर, उसमें से उसने कितने यहाँ पे सेटल कर दिए, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे दे सकते हो। अगर मैं public sector general insurance companies की बात करूँ तो ओरिएंटल इंश्योरेंस यहाँ पे जो है सबसे ऊपर आता है, फिर न्यू इंडिया आता है, फिर नेशनल इंश्योरेंस आएगा, फिर यूनाइटेड इंडिया आता है। अगर मैं प्राइवेट सेक्टर कंपनियों की बात करूं तो इफ्को टोक्यो का सबसे ज्यादा है, उसके बाद में रॉयल सुंदरम का सबसे ज्यादा है, उसके बाद में एचडीएफसी एर्गो हो गया, एसबीआई जनरल हो गया, टाटा एआईजी हो गया, बजाज अलियांस हो गया, चोला मंडलम हो गया, आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड हो गया, रिलायंस हो गया और श्रीराम जनरल हो गया। साथ में गाइस हम लोगों ने कुछ स्मॉल प्लेयर्स को भी अभी कंसिडर किया है, जैसे आप लोग देखते होंगे आजकल एड्स वगैरह चलती रहती है, तो उनके क्या है ज़्यादा नेटवर्क बेसिकली गैराज नहीं होते, लेकिन आपको कम प्रीमियम के ऊपर सर्विस अच्छी देते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं स्मॉल प्लेयर के अंदर एडब्ल्यूएस हो गया, यूनिवर्सल सोम्पो हो गया, फिर Liberty Videocon, Future General, Kotak Mahindra General हो गया, और ये आज के डिजिटल प्लेयर हो गए गो डिजिट, आपने नाम सुना होगा, विराट कोहली इसके ब्रांड एम्बेसडर है, रहीजा क्यूबीक्यू हो गया, मैग्मा एचडीआई हो गया, एको इंश्योरेंस हो गया, नावी इंश्योरेंस हो गया। तो ये कुछ यहाँ पे स्मॉल प्लेयर्स निकल के आते हैं जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हाई है। साथ में गाइस हम लोगों ने एक और लिस्ट निकाली कि भाई इफिशियंसी की रेशियो के बेसिस पे कौन कौन यहाँ पे टॉप कंपनियां है। इफिशियंसी का मतलब यह है कि कोई भी अगर यहाँ पे जो है कंपनी के अंदर क्लेम डालता है तो अगर वो प्रोसेसिंग वगैरह के अंदर है तो कंपनी उसका काम यहाँ पे कितना जल्दी वगैरह करती है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लक्चुएशन यहाँ पे आ चुकी है लिस्ट के अंदर। न्यू इंडिया यहाँ पे अभी भी फर्स्ट नंबर पर रैंक कर रहा है। अगर आप लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर के अंदर बात करो तो एचडीएफसी एर्गो यहाँ पे सबसे बड़ा नाम आ जाता है जिसने सबसे अच्छे एफिशिएंसी तरीके से यहाँ पे काम किया है। उसके अंदर भी आप देखेंगे आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड आपको अच्छा मिल जाएगा, टाटा एआईजी, रिलायंस वगैरह मिल जाएगा। वहीं पे गाइस अगर यहाँ पे मैं स्मॉल प्लेयर्स की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर यहाँ पे आपको एडब्ल्यूएस मिल जाने वाला है सबसे नंबर वन रैंकिंग के ऊपर। उसके बाद में लिबर्टी वीडियोकॉन हो गया, फ्यूचर जनरल, रहेजा क्यूबी, एको एको हो गया, नावी हो गया, गो डिजिट हो गया। तो इस तरह से यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाने वाली है। सो गाइस अगर आप मेरी यहाँ पे पर्सनल चॉइस अगर मांगना चाहोगे तो मैं ये कहना चाहूंगा, ये जो आपको मैंने मेजर प्लेयर्स बताए थे, मैंने खुद ने भी यहाँ पे जो इनके साथ में एक्सपीरियंस कर रखा है। पहले मेरे पास में आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड का था, फिर उसके बाद में मैं एचडीएफसी एर्गो के अंदर शिफ्ट हुआ, उसके बाद में अभी मैं रिसेंटली टाटा एआईजी के अंदर शिफ्ट हो चुका हूँ। तो मैंने तीनों कंपनियों से यहाँ पे क्लेम का जो है एक्सपीरियंस यहाँ पे ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, तो काफी अच्छा रहता है क्लेम का एक्सपीरियंस भी। तो गाइस आपको ये चीजें भी देखनी चाहिए कि ब्रांड वैल्यू यहाँ पे सबसे ज्यादा किसकी है, किसके सबसे ज्यादा यहाँ पे नेटवर्क प्लस यहाँ पे इसके अंदर एक रीजनल ऑफिस भी यहाँ पे आपके सिटी के अंदर होना चाहिए। उसका फायदा ये होता है कि जब आपकी गाड़ी जो है बेसिकली क्लेम के लिए यहाँ पे अप्रूव होती है तो कई बार एक जो है इंश्योरर होता है, बेसिकली सर्वेयर होता है, वो आपको यहाँ पे जो है आपसे मिलने के लिए आता है, आपकी गाड़ी को चेक करने के लिए आता है, कहाँ कहाँ पे ठुकी है, कैसे कैसे ठुकी है, तो वो बेसिकली आपको क्लेम को यहाँ पे अप्रूव करता है फिजिकली आकर। तो वो चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखनी चाहिए कि उनकी फिजिकल प्रेजेंस है कि नहीं है आपकी सिटी के अंदर। सो गाइस ये कुछ यहाँ पे फैक्टर्स थे, तो इन फैक्टर के बेसिस पे आप यहाँ पे किसी भी कंपनी से अपना कार का इंश्योरेंस 2023 के अंदर यहाँ पे आप करवा सकते हैं। सभी के ऊपर आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे रेट्स वगैरह देखने को वगैरह को मिल जाएगी। साथ में गाइस आजकल कुछ यहाँ पे नई चीजें भी आई है, जैसे कि पे एज you go, यानी कि जितनी आप गाड़ी चलाएंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका इंश्योरेंस कैलकुलेट होता है। लेकिन इन सब चक्करों में मत करिएगा, आप सिंपली एक नॉर्मल जो इंश्योरेंस ले सकते हैं और जीरो डैप वगैरह आपको ऐड करना है कि नहीं करना वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.